गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स मैं doctor Rekha Srivastava government Jubilee inter college से। जैसा कि हम लोग पहले वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं कि अलैंगिक जनन की क्या क्या विधियाँ हैं। जैसे हम लोगों ने पढ़ा था द्विविभाजन, बीजाणुजनन, मुकुलन, खंडी भवन और आज हम पढ़ेंगे जेम्यूल यानी कलिका कि जेम्यूल का फॉर्मेशन किस तरह होता है। जेम्यूल को डिस्कस करने से पहले हम ये जानकारी देना चाहेंगे कि इससे पहले हम लोगों ने एक विधि पढ़ी थी जिसका नाम था मुकुलन। और मुकुलन में, मुकुलन को बडिंग भी कहते हैं। तो जो मुकुलन हमने पढ़ा था वो एक्सटर्नल बडिंग होता है, इसको एक्सोजीनस बडिंग भी कहते हैं। और जो आज हम जेम्यूल फॉर्मेशन पढ़ेंगे या जेम्यूल से स्पॉन्जिला का डेवलपमेंट पढ़ेंगे तो वो इंटरनल बडिंग होता है, जिसे हम एंडोजीनस बडिंग भी कहते हैं। जेम्यूल बेसिकली इसको हिंदी में हम कलिका कहते हैं और इसका जो शाब्दिक अर्थ होता है वो होता है अ स्मॉल बड। जैसा कि हम जानते हैं कि डार्विन जी ने जेम्यूल को लघु पत्र कलिका भी कहा था और जेम्यूल का मतलब होता है स्मॉल बड। तो जेम्यूल को समझने के लिए हम उदाहरण स्वरूप यहाँ पे स्पॉन्जिला स्पॉन्जिला को लेंगे। जेम्यूल यानी हिंदी में हम इसे कलिका कहते हैं और स्पॉन्जिला को हम इस उदाहरण स्वरूप लेंगे। ये स्पॉन्जिला जो होता है एक फ्रेश वाटर स्पॉन्ज है, पानी में रहता है ये। और स्पॉन्जिला में जो इंटरनल बड्स होते हैं उन्हें हम जेम्यूल कहते हैं। जो इंटरनल बड्स होते हैं उन्हें हम जेम्यूल कहते हैं। जब अनफेवरेबल कंडीशंस होती हैं, यहाँ ध्यान दीजिएगा कि जो जब भी अनफेवरेबल कंडीशंस होती हैं तो जो स्पॉन्जिला होता है उसमें कुछ टॉटीपोटेंट सेल्स बनते हैं जो इंटरनल बड्स फॉर्म करते हैं और उन्हें हम जेम्यूल कहते हैं। देखिए, जेम्यूल में जो टॉटीपोटेंट सेल की हमने बात की है, टॉटीपोटेंट सेल हमने एक शाब्दिक अर्थ यूज़ किया है, इसका मतलब होता है पूर्ण सख्तता। पूर्ण शक्तता की जो परिभाषा है वो है, अगर हम इसे इंग्लिश में बोलें तो हम कहते हैं कि a living cell is able to regenerate the whole plant body. अगर हम टॉटीपोटेंसी पोटेंसी की बात करते हैं, और इसको सबसे पहले 1902 में जो जर्मन साइंटिस्ट थे हैबरलैंड, उन्होंने टॉटीपोटेंसी के बारे में बताया था और हिंदी में इसे पूर्ण शक्तता कहते हैं। इसका, इसकी जो परिभाषा है वो ये है कि जो बहुकोशीय या बहुसंगठित उच्च जीवों को उगाने और विकसित करने के लिए एक सेल की क्षमता को टॉटीपोटेंसी कहा जाता है। ठीक है, इसको पूर्ण शक्तता भी कहते हैं। और इसमें एक सेल जो है वो पूरे इंडिविजुअल को या जीव को विकसित कर देता है।
अब आइए हम लोग बात करते हैं स्ट्रक्चर की, जेम्यूल के स्ट्रक्चर की। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि ये एक स्पॉन्जिला का जेम्यूल है और इसमें जो स्ट्रक्चर है वो हमने यहाँ दिखाया है कि ये आउटर मेम्ब्रेन है, इसके अंदर इनर मेम्ब्रेन है, कवरिंग भी कह सकते हैं आप, और अंदर कुछ टॉटीपोटेंट सेल्स बन रहे हैं और इन टॉटीपोटेंट्स को, पोटेंट सेल्स को हम आर्कियोसाइट्स भी कहते हैं। साइट्स का मतलब ही सेल्स होता है, तो आर्कियोसाइट साइट्स जो सेल्स होते हैं वो टॉटीपोटेंट सेल्स होते हैं और ये बेसिकली अनफेवरेबल कंडीशंस में बनते हैं। जैसे कि मान लीजिए जो स्पॉन्जिला हम जानते हैं कि फ्रेश वाटर स्पॉन्ज है और ये पानी में रहता है, तो मान लीजिए जब समर सीज़न आया तो पानी सूख गया या विंटर सीज़न आया तो पानी फ्रीज़ हो गया, तो उस दौरान ये जो इंटरनल बड्स होते हैं स्पॉन्जिला में, जिसको हम जेम्यूल्स कहते हैं, ये उस समय जब फेवरेबल कंडीशंस इनको मिलती है तो ये जर्मिनेट करते हैं। तो स्ट्रक्चर की बात हम लोग कर रहे थे और हमने बताया कि इसमें आउटर कवरिंग होती है, इनर कवरिंग होती है और ये अंदर की तरफ, अंदर जो इनर मेम्ब्रेन में कुछ सेल्स होते हैं जिनको हम आर्कियोसाइट्स कहते हैं और ये टॉटीपोटेंट सेल्स होते हैं और बाहर कुछ सपोर्टिंग स्ट्रक्चर्स होते हैं जिसको हम मोनोएक्सान स्पाइक्यूल्स कहते हैं। बेसिकली स्पाइक्यूल्स हम यूज़ कर सकते हैं वर्ड, लेकिन यहाँ चूँकि जो स्पाइक्यूल का फीचर होता है वो मोनो एक्सॉन शेप होता है इसका, तो इस वजह से हम मोनो एक्सॉन स्पाइक्यूल्स जो होते हैं वो सपोर्टिंग स्ट्रक्चर्स होते हैं। और ये एक सिंगल जेम्यूल हमने दिखाया है कि ये जेम्यूल है और स्पॉन्जिला जो बेसिकली ये जो जेम्यूल होता है ये फॉर्म्ड होता है ड्यूरिंग अनफेवरेबल कंडीशन। दूसरी चीज़ कि ये एक पेरिनेटिंग स्ट्रक्चर होता है और तीसरी चीज़ ये डिस्पर्सल में हेल्प करता है। पेरिनेटिंग स्ट्रक्चर्स वो होते हैं which can survive for several years, तो ये पेरिनेशन में भी हेल्प करता है और एक जगह से दूसरी जगह जाकर भी पूरा एक स्पॉन्जिला डेवलप कर सकता है। इस वजह से हम इसे कहते हैं कि this helps in dispersal also. आगे हम बात करते हैं कि जो ये आपके आर्कियोसाइट्स होते हैं, ये मैंने यहाँ दिखा रखा है कि बहुत सारे जो आर्कियोसाइट्स हैं जब इनको फेवरेबल कंडीशन मिलती है तो ये माइक्रोपाइल से बाहर आ जाते हैं। ये आर्कियोसाइट सेल्स हैं और ये माइक्रोपाइल से बाहर आ जाते हैं और बाहर आने के बाद एक सिंगल सेल, जो आर्कियोसाइट का एक सिंगल सेल होता है वो टॉटीपोटेंट, मैंने आपको बताया कि टॉटीपोटेंसी का मतलब होता है कि एक सेल पूरा ऑर्गेनिज्म फॉर्म कर सकता है। ठीक है, जैसे यहाँ पे एक सेल लिया है तो ये स्पॉन्जिला का सेल है, तो ये आर्कियोसाइट सेल है और इसको हम दिखा रहे हैं कि ये पूरा स्पॉन्जिला ऑर्गेनिज्म फॉर्म कर सकता है। तो टॉटीपोटेंसी फिनोमिना इसमें पाई जाती है। तो ओवरऑल हम एक बात देख लें इसमें kalika में या जेम्यूल फॉर्मेशन में कि ये स्पॉन्जिला में होता है और ये इतने फंक्शंस परफॉर्म करता है और ये एक पेरेंटिंग स्ट्रक्चर होता है। तो जेम्यूल में हमने देखा कि किस तरह से एक टोटीपोटेंट सेल से पूरा पूरा इंडिविजुअल बन जाता है। अगली कक्षाओं में हम लोग पढ़ेंगे पुनरुद्विभवन तो अगले वीडियो में मिलते हैं। Thanks for watching.